देखे एक शाब्ध है इल्तिजा, तो इस उडियो में इल्तिजा को हिंदी में क्या बोलते हैं और इंग्लिश में क्या आर्थ और उम्दला होता हैं, दोनों में जानेंगे, एक्जामपल से सेंटेंसे में यूज करके आची तरह से समझेंगे, तो चले ये वीडियो को स्टा आने वाला निवेदन को हम इल्तिजा बोलते हैं, इंग्लिश में इल्तिजा को बोलते हैं, रिक्वेस्ट या रिक्विजिशन, अप्पील या अप्लिकेशन, प्ली, सॉलिसिटेशन, सप्लिकेशन, पेटिशन, एंड एटिसमला और भी इंग्लिश में इसके शब्द हो सक sadness, तो sadness का मतलब उदासी, ठीक है तो मिन आपने इदिजा शब्द को हिंदी इंग्लिश में एक सामपल के साथ में अच्छी तरह से समझ लिया है, थैंक्स पर वाचिंग एजुके यार, डेस्क